होसले कभी रुपते नहीं, जजबे कभी ठैरते नहीं, उमीदे कभी बुच्चती नहीं, खाग कभी जलते नहीं, ये कहानी है अशोग, शहरे नाखों, जिसे राजा बग बुलन शाहा ने बसाया, लाखों की आबादी वाले इस शहर में, चहरे परचाईया हैं, या परचाईया चहरे, हिसाब लगाना मुश्किल है, लेकिन कुछ लोग इस शहर में ऐसे भी हैं, जो नूर की तरह राशन जिन्होंने साबित कर दिखाया, करना चाहों, तो क्या नहीं होता, अशोग उन्हीं में से एक है, अशोग अपाहज है, लेकिन पैरों से, मन से नहीं, वैसे जिन्दगी कभी अपाहज नहीं होती, न समती है, न रुकती, बस बहते रहती, और जो लेकिन बहुत ही आसान है ये समझना, कि मन के जीते जीत है मन के हारे हार, अशोग का लक्ष था एवरिस्ट की चोटियों पर तिरंगा लहराना, उसके ख्वाबों में रात दिन एवरिस्ट की दुर्गम घाटिया नजरा, उसे नजराता, बरफीली हवाई उसे नीचा मार्शल आर्ट्स कराटे में वे पहले सी ट्रेंग थे, सो फिर से अभ्यास चुरू किया, हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होते ही अशोग ने साइक्लिंग, बाइक राइडिंग, ड्राइविंग शुरू किया, योगा, ध्यान, प्रानायाम के जरिए मन, शरीर, आत्मा को सा अस्थमा जैसे बिमारी को पचाना, अदंब साज के बूते अशोग ने वो कर दिखाया जिसकी कोई मिसाल नहीं, अशोग ने अपंगता के बावजुद नेपाल के मेरा शिखर पर भारती अतिरंगा लहरा है, अशोग भारत के पहले अपंग है, जिनोंने शिखर तक का सफ पूरा किया, वो भी ऑक्सिजन सिलेंडर के बगैर, अशोग एवरेस्ट की चोटी को छूना चाहते है, मगर वो यही पर नहीं रुकना चाहते, उनके कदम दुनिया की हर चोटी को चूमना चाहते है, और यकीनन उमीदों से बरा ये युवा अपने लक्ष को पाकर रहेग तैमाने, गिरते हैं शैसवार ही अदाने जंग में, वो तिफल क्या गिरेगा जो घुटनों के बल चले, जैहिन झाल